namaskar sathiyon, मैं हूं एडवोकेट अशोक चौधरी। आज हम बात करेंगे भाई, दुबई का तो एक एग्जाम्पल है, बाकी ये हर कंट्री पे लागू होता है। जब से ये कोरोना की बीमारी चली, आपको पता है विदेशों में वर्कर हैं, कामगार हैं, बहुत ज़्यादा तादाद में हैं। चाहे आप इंडियन हो चाहे पाकिस्तानी, कोई भी कंट्री के आप वर्कर वहाँ पे काम कर रहे हो, बहुत सारे लोगों की जॉब छूट चुकी हैं, उनके पास वीज़ाज हैं, वो बैठे हैं या विजिट में गए हुए हैं, फंसे हैं, बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं। दुबई का एग्जाम्पल दे रहा हूँ क्योंकि ये देखिए, मेरे पास दुबई से एक बंदे ने मुझे व्हाट्सअप किया है कि सर आप इस मैटर पे लोगों को बताइए। और बिल्कुल बात ये सही भी है। देखिए मैं बता दूं, आप कोई भी कंट्री में रह रहे हो, आप बेरोजगार हो, आपके पास जॉब नहीं है, तो अभी इंडिया से पहले प्रोसेस चल रहा था, अपने दूसरे देशों से प्रोसेस चल रहा था, एजेंटों के द्वारा विदेश में लोगों को भेजा जाना, ठीक है, वहाँ जाके वो विजिट में जाओ, परमिट में जाओ, जॉब लग जाता, वो प्रोसेस ठीक था, कुछ हद तक ठीक ठाक था। लेकिन अभी क्या हो रहा है आपको पता है, सिस्टम बंद है, आउटगोइंग इंडिया से भी बंद है, इनकमिंग चल रही है थोड़ा बहुत, बाकी हर कंट्री की माहौल यही है, लोग नहीं जा सकते और वहाँ पे बहुत ज़्यादा तादाद में लोग बेरोज़गार हो गए। तो फिर इनका ये कहना है, एक भाई हैं, उन्होंने वॉइस भेजी है कि सर वो क्या करते हैं फेसबुक पे, आजकल भाई देखिए सोशल मीडिया है, डिजिटल प्लेटफॉर्म है, ये जितना अच्छा है ना, घर बैठे अपने न्यूज़ मिल जाती है, बहुत कुछ ये अच्छा ही अच्छा है, लेकिन इसमें साइड इफेक्ट भी आते हैं। जितने मैं बता दूं, दुबई में ये जो अभी लॉकडाउन के दौरान इस साल में 2020 में कम से कम 15-18% क्राइम बढ़ गए हैं। और क्राइम कौन सा, लड़ाई झगड़ने वाला नहीं है, ऑनलाइन फ्रॉड वाला। जी हाँ साथियों, ये एक ऐसा सिस्टम है साथियों, पता नहीं लगता कौन कहाँ से बैठे क्या कर रहा है। इनका भाई का कहने का मतलब है कि जैसे फेसबुक पे ऐड आना या इंस्टाग्राम पे, जितने भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म आप यूज़ लेते हो उस पे ऐड आते रहते हैं, ठीक है, कि हमारे पास ये जॉब है, वहाँ पर भी एजेंट है, सब जगह एजेंट होते हैं, आपको पता है। एजेंट कहाँ के हैं, अपने ही लोग एजेंट है, अपने भाई बंदे बैठे हैं वहाँ पे एजेंट, वहाँ के दुबई के लोकल तो ये काम नहीं करते ना, इंडिया पाकिस्तान नेपाल कहीं के भी हो वही वहाँ पे बैठे हैं। जेन्युइन बंदे भी बहुत होते हैं जिनको रजिस्टर्ड मेन पावर ऑफिस होती है, जो वहाँ की वही वहाँ पर जो रजिस्टर्ड अगर मैन पावर वर्क परमिट लेके वो काम कर रहे हैं तब तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जैसे इंडिया में भाई कर रहे हैं, लाइसेंस तो इंडिया में 4000 है, एजेंट तो देखें तो लाख से ऊपर चल रहे हैं, इंडिया में काम कर रहे हैं लोग, वैसा ही वहाँ पर लागू होता है। तो ये सिस्टम क्या करते हैं, जैसे ऐड निकाल दिया, इनके पास 20 30 50 लोगों ने कांटेक्ट कर लिया, तो ये फिर बोलते हैं कि हम आपको जॉब लगवा देंगे, इतनी इतनी तनख्वाह है, आपको हमें पैसा देना पड़ेगा, ठीक है। तो फिर ये क्या करते हैं, बुलाते हैं उनसे इंटरव्यू के नाम पे 1000 दराम, 1200 दराम, 1500 दराम, ये तो बता रहे हैं 2-2 3-3 हज़ार दराम भी मांग रहे हैं, जबकि इतना गलत है। 1000 1500 2000 तक चल जाता है, कोई बड़ी बात नहीं है। लेकिन ये इनका कहने का मतलब है कि फिर वो कंपनी में ले जाते हैं, इंटरव्यू करवाने के बाद ये पैसा मांग लेते हैं, और इंटरव्यू में हम इंटरव्यू लेने करने के लिए चले जाते हैं, इंटरव्यू हमारा हो जाता है, लेकिन हमारा सिलेक्शन नहीं होता, हमसे 1500 दराम ले लिया जाता है, फिर काम नहीं होता, लोगों को लटका दिया जाता है, उनका पैसा भी वेस्ट हो जाता है, फिर वो चक्कर पे चक्कर काटते रहते हैं। तो आप इस बात का शॉर्ट में मिनिमम मैं बता दूं, एक ही बात का ध्यान रखना है, मैन पावर एजेंसी देखें, अथोराइज एजेंसी जिनके पास लाइसेंस हो। दुबई में जो एजेंट है ना उनके पास लाइसेंस होता है, बिना लाइसेंस वो काम नहीं करते, इलीगल है, पकड़ा गया तो सीधा जेल होती है, जुर्माना होता है और बंदे को ब्लैक लिस्ट करके डिपोर्ट हो जाता है, चाहे वो कोई भी कंट्री में हो। आप उनकी से अगर आप जॉब की डील तो देखो भाई, कंपनियां डायरेक्ट तो बहुत कम जॉब मिलता है, सिस्टम तो एजेंटों के द्वारा ही आपको करना होता है, उसमें आपको ध्यान इतना ही रखना है, आप उनसे मिलिए, उनका लाइसेंस आप चेक कर सकते हो, लाइसेंस मांग सकते हो, क्योंकि आप उनको पैसे दोगे, ठीक है। उनके बाद आपका इंटरव्यू हो जाता है, आपका ऑफर लेटर आ जाता है। ऑफर लेटर आने के बाद अगर कोई पैसा मांगता है तो भी पूरा पैसा न दो, आधा पैसा दो आप, फिर आप कंपनी में चले जाते हो। कहने का मतलब आपको, आप खुद को लगता है आपको कि हाँ आप सही है, अपने साथ कुछ नहीं होने वाला, तो भाई आप पैसा दें। अगर आप इस तरह से बहुत सारे केस हुए हैं, मैंने एक वीडियो में पहले भी बताया था, एक मॉल के नाम से 20-30 लोगों से हज़ार हज़ार दराम ले लिया गया, फिर उस मॉल में कोई जॉब नहीं था, उनकी ऑफिस बंद हो गई, वगैरह वगैरह, ऐसा होता रहता। तो ये ऑनलाइन क्राइम बढ़ा है दुबई में भी, और भाई दूसरे कंट्रियों के लोग भी इस बात को ध्यान रख लें, क्योंकि एजेंटों को भी पता है, सही एजेंट भी हैं, सही कम है, गलत वाले ज़्यादा मिलेंगे आपको, ठीक है। उनको भी पता है बेरोजगारी के माहौल में लोग बैठे हैं, तो उनको जॉब की सख्त ज़रूरत होती है, तो वो फिर दुखती रग पे हाथ रख देते हैं, समझ गए बात को, और हम भी उनके बहकाव में आना हमारी मजबूरी हो जाती है। तो थोड़ा सा इस बात का ध्यान रखें भाई। बस आज की जानकारी यही थी, किसी भाई ने मुझे बोला तो मैंने आप लोगों के साथ ये बात शेयर कर दी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन दबा दें, ताकि विदेश से रिलेटेड सही इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे। जय हिंद, वंदे मातरम।